PACL limited के निवेशकों के लिए refund justice retired R M Lodha committee के द्वारा एसएमएस और ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से रिफंड आवेदन करने की प्रक्रिया। समिति ने अभी तक जो भी पैसा प्राप्त किया है, उसमें से रिफंड करने का निर्णय लिया है। PACL लिमिटेड के निवेशकों को, जिनकी PACL के पास कुल बकाया राशि 2500 या उससे कम है। निवेशकों को रिफंड अनिवार्य रूप से 2500 प्रति दावा निवेशक के हिसाब से नहीं होगा। रिफंड दावों की संख्या और उपलब्ध धन के मुताबिक यथानुपात प्रोराटा दिया जाएगा। संक्षिप्त में रिफंड की प्रक्रिया। जिन निवेशकों का PACL के पास कुल बकाया राशि 2500 या उससे कम है, वह रिफंड के दावे निम्नलिखित तरीकों से भेज सकते हैं। वेबसाइट पर जानकारी अपलोड करें, SEBI committee P A C L refund dot com या फिर five six two six three two पर एसएमएस करके। दावे के आवेदन की प्राप्ति के लिए अंतिम तिथि फरवरी 28, 2018 है। यदि आपको PACL रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ सिर्फ एक PACL सर्टिफिकेट इशू किया गया है तो आपका क्लेम का अमाउंट यहाँ पर सर्कल होगा। यदि आपको किसी रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ PACL सर्टिफिकेट और पेमेंट रिसीट्स इशू किए गए हैं, फिर आपका क्लेम का अमाउंट वन प्लस टू प्लस थ्री होगा। यदि एक ही PACL नंबर के लिए PACL ने आपको PACL सर्टिफिकेट और मल्टीपल रिसीट्स इशू किए हैं, तो फिर आपको पहले PACL सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा और उसके बाद रिसीट्स, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है। एसएमएस के माध्यम से रिफंड अनुरोध प्रक्रिया। एसएमएस के माध्यम से रिफंड प्रक्रिया शुरू करें। चरण एक, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार अपना नाम, फिर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और क्लेम अमाउंट रुपए में भरें। चरण दो, अपना आधार पैन नंबर दर्ज करें और अपने एसएमएस इनबॉक्स को भेजे गए लिंक पर क्लिक करके पैन या आधार कार्ड की स्कैन कॉपी अपलोड करें। चरण तीन, PACL प्रमाण पत्र या रसीद की स्कैन की गई प्रतिलिपि को एसएमएस के द्वारा भेजी गई लिंक पर क्लिक करके अपलोड करें। चरण चार, बैंक खाता संख्या और आईएफएससी कोड दर्ज करें और एसएमएस के द्वारा भेजी गई लिंक पर क्लिक करके पिछले तीन लेन देन दिखाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन कॉपी अपलोड करें। खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और आईएफएससी कोड दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें। अब आप अपना PACL refund अपने मोबाइल फ़ोन से 562632 पर एसएमएस भेज के आसानी से क्लेम कर सकते हैं। एसएमएस भेजने के लिए अपना PACL रजिस्टर्ड नेम टाइप करें।
उसके बाद अपना PACL registered number type करें। उसके बाद अपनी क्लेम की राशि टाइप करें और 562632 पर भेज दें। एसएमएस भेजने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट मैसेज मिलेगा, जिसमें आपको एक PACL डॉक्यूमेंट अपलोड लिंक प्राप्त होगा। अब अपने सभी PACL डॉक्यूमेंट्स को अपलोड और स्कैन करने के लिए PACL डॉक्यूमेंट लिंक पर क्लिक करें। अब अपना आईडी प्रूफ चुनें, उदाहरण के लिए आधार कार्ड। अब अपना आधार कार्ड का नंबर डालें। और फिर सबमिट पर क्लिक करें। आधार कार्ड को स्कैन करने के लिए आधार कार्ड बटन का चयन करें। वीडियो के अनुसार आधार कार्ड को संयोजित करें। और फिर सबमिट पर क्लिक करें। अब बैंक स्टेटमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करें। अब उसी प्रक्रिया से अपना बैंक स्टेटमेंट स्कैन करें। और सबमिट पर क्लिक करें। यदि बैंक स्टेटमेंट में तीन नवीनतम ट्रांजैक्शंस नहीं हैं तो नो पर क्लिक करें और उस बैंक स्टेटमेंट को अपलोड करें जिसमें तीन नवीनतम ट्रांजैक्शंस हैं। और सबमिट पर क्लिक करें। अब PACL सर्टिफिकेट ऑप्शन चुनें और उसी प्रक्रिया से अपने PACL सर्टिफिकेट को स्कैन करें। और सबमिट पर क्लिक करें। अगर आपके PACL नंबर के लिए अतिरिक्त रिसीट्स हैं तो येस सेलेक्ट करें और रिसीट्स अपलोड करने के लिए वही प्रक्रिया दोहराएं।
या फिर नो सेलेक्ट करें। अब बैंक डिटेल्स पर क्लिक करें और अपना बैंक अकाउंट नंबर भरें। अब अपने बैंक का आईएफएससी कोड भरें और सबमिट पर क्लिक करें। यदि आपको इस PACL रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए लैंड अलॉट कर दिया गया है तो येस सेलेक्ट करें या फिर नो सेलेक्ट करें। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद डिक्लेरेशन चेकबॉक्स चुनें और सबमिट पर क्लिक करें। अब आपका आवेदन सफलतापूर्वक जमा किया जाएगा। अब आपको एसएमएस के द्वारा एक्नॉलेजमेंट मैसेज भेजा जाएगा। ऑनलाइन माध्यम से रिफंड अनुरोध प्रक्रिया, कृपया SEBI committee P A C L refund dot com पर जाएं। चरण एक, वेब ब्राउज़र पर वेबसाइट www.sebicommittee PACL refund dot com पर जाएं। चरण दो, उपरोक्त वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए फॉर्म में निम्न विवरण दर्ज करें। दावेदार निवेशक का मोबाइल नंबर, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार दावेदार निवेशक का नाम, PACL पंजीकरण संख्या, दावे की राशि रुपए में, आधार संख्या या पैन नंबर, बैंक खाता संख्या और आईएफएससी कोड। चरण तीन, पैन या आधार कार्ड की स्कैन की गई प्रतिलिपि अपलोड करें। चरण चार, PACL प्रमाण पत्र या रसीद की स्कैन की गई प्रतिलिपि अपलोड करें। चरण पाँच, पिछले तीन लेन देन दिखाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन कॉपी अपलोड करें। खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और आईएफएससी दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें। रिफंड के लिए SEBI committee PACL refund dot com पर जाएं। अब अपना नाम भरें। अब अपना PACL रजिस्ट्रेशन नंबर डालें।
अब अपने क्लेम की राशि रुपए में भरें। अब अपना मोबाइल नंबर डालें और गेट स्टार्टेड पर क्लिक करें। अब अपना आईडी प्रूफ चुनें, उदाहरण के लिए आधार कार्ड। अब अपना आधार कार्ड का नंबर डालें और सेव पर क्लिक करें। अब अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स भरें। अब अपना बैंक अकाउंट नंबर डालें। अब अपने बैंक का आईएफएससी कोड डालें। अब सेव पर क्लिक करें। अब अपने सभी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स एक एक करके अपलोड करें। आधार कार्ड के लिए अपने कंप्यूटर से आधार कार्ड का डॉक्यूमेंट चुनें और अपलोड पर क्लिक करें। अब बैंक स्टेटमेंट अपलोड करने के लिए भी यही प्रक्रिया दोहराएं। अब PACL सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए भी यही प्रक्रिया दोहराएं। अगर आपके PACL नंबर के लिए अतिरिक्त रिसीट्स हैं तो येस सेलेक्ट करें और रिसीट्स अपलोड करने के लिए वही प्रक्रिया दोहराएं। या फिर नो सेलेक्ट करें। यदि आपको इस PACL registration number के लिए लैंड अलॉट कर दिया गया है तो येस सेलेक्ट करें या फिर नो सेलेक्ट करें।
डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद डिक्लेरेशन चेकबॉक्स चुनें, सबमिट पर क्लिक करें। अब आपका आवेदन सफलतापूर्वक जमा किया जाएगा। अब आपको एसएमएस के द्वारा एक्नॉलेजमेंट मैसेज भेजा जाएगा।
PACL दावेदार निवेशक क्या करें एवं क्या ना करें। क्या करें? कृपया निम्नलिखित जानकारी भेजें। PACL प्रमाण पत्र के अनुसार निवेशक का नाम, दावेदार निवेशक का मोबाइल नंबर, दावा की गई राशि रुपए में, PACL पंजीकरण संख्या, आधार संख्या या पैन नंबर, बैंक खाता संख्या और IFSC code, PAN card Aadhaar card की स्कैन की गई प्रति, पिछले तीन लेन देन को दिखाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन की गई कॉपी, खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और आईएफएससी दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें।
क्या ना करें? कृपया निम्नलिखित ना भेजें। जब तक समिति से विशिष्ट सूचना न दी जाए, तब तक कृपया अपना मूल PACL सर्टिफिकेट जमा न करें। यदि PACL लिमिटेड के पास आपकी कुल बकाया राशि पच्चीस सौ रुपये से अधिक है तो आपसे अनुरोध है कि रिफंड दावे को जमा न करें। कृपया ध्यान दें कि PACL के मूल प्रमाण पत्र को भेजने की विशिष्ट सूचना और भेजने का पता एसएमएस के माध्यम से सूचित किया जाएगा। PACL रिफंड दावों की कमियों का सुधार, विसंगतियों, दावों की स्थिति। जिन निवेशकों के दावे किसी कारण संसाधित नहीं किए जा सकते हैं, उन्हें इसकी सूचना एसएमएस के माध्यम से भेजी जाएगी। ऐसे सभी मामलों में निवेशकों को सलाह दी जाती है कि वह कमियाँ, गलतियों को ठीक करके दस्तावेजों को एसएमएस द्वारा भेजी गई लिंक पर फिर से अपलोड करें। अपने रिफंड दावे की स्थिति जानने के लिए कृपया zero four four three nine five seven one nine eight five पर कॉल करें और हैश के बाद अपना मोबाइल नंबर डालें। अब निवेशक जिनकी कुल बकाया राशि PACL लिमिटेड से 2500 या उससे कम है, वह एसएमएस या ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अपने दावे प्रस्तुत कर सकते हैं।
अगर आपके पास कोई और प्रश्न है तो अपना दावा आवेदन करने से पहले इन एफएक्यू को देखें।